आप देख रहे हैं समय्क इंडिया टीवी।
जय भीम साथियों, समय्क इंडिया टीवी में आप सभी का स्वागत है। एक महत्वपूर्ण विषय हमारे पास है आज और हम मौजूद हैं कौशल पंवार जी, जो प्रोफेसर हैं मोतीलाल नेहरू कॉलेज में, उनके निवास स्थान पे। और आजकल चर्चा बहुत ज़ोरों पे है जो ये समरसता और समानता का जो शाब्दिक अर्थ है या उसके बारे में जो भ्रांति फैलाई जा रही है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे कि क्या मतलब है समरसता का और समानता का। तो आइए मैम से विचार लेते हैं। समय्क इंडिया टीवी में स्वागत है।
हाँ थैंक यू. असल में जैसा कि आपने कहा कि आजकल ये शब्द बहुत जोरों पर है, समानता और समरसता। हमें बहुत अच्छी तरह इन दोनों शब्दों के अर्थों को और उनका क्या महत्व है इसको और समाज के ऊपर प्रभाव क्या जा रहा है इन दोनों शब्दों का, इन तीनों चीज़ों को बहुत अच्छे से समझने की ज़रूरत है। आ, मैं आपके दर्शकों को ये बताना चाहती हूँ कि जब हम शाब्दिक अर्थ की बात करते हैं किसी शब्द के लिए और समरसता की अगर हम बात करें तो सम और रस, सारे के सारे रस जो हैं वो बराबर हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि जो हमारा शरीर है उस शरीर में चाहे ऊपर का हिस्सा हो, चाहे बाजुओं का हो, चाहे जंघाओं का हो, चाहे पैरों का हो, सब में एक ही रस है, अर्थात एक ही खून हमारे अंदर है। और वो क्योंकि एक ही शरीर में है तो हम सब बराबर हैं, हम सब कह सकते हैं बराबर है नहीं। मतलब अब ये देखिए कि जो मस्तिष्क का काम है वो मस्तिष्क करता है, जो पैरों का काम है वो पैर करते हैं। इस शब्द में भी कहीं ना कहीं एक विभिन्नता है, लेकिन इसके बावजूद भी हम जब शब्द का अर्थ लेते हैं तो हम ये कहते हैं कि सारे रस जहाँ बराबर हो उसको हम समरसता करेंगे। अब हम आते हैं समानता पे। समानता शब्द बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने संविधान में दिया है और वो समानता शब्द न केवल हमारे ऊपर के हिस्से का, हमारी जंघाओं का, हमारे पैरों का, हमारे भुजाओं का है, बल्कि वो जीवन के हर क्षेत्र में समानता, हमें बोलने का अधिकार हो, हमें शिक्षा का अधिकार हो, हमें बातचीत करने का अधिकार हो, हमें बराबरी का अधिकार हो, हमें मंदिरों में जाने का अधिकार हो, हमें वो तमाम जो जीवन के क्षेत्र हैं उन सब में बराबरी चाहिए। ये समानता है। अब आप ये बताइए कि क्या हमने समानता शब्द को पा लिया? उसकी सारी की सारी जो बुनियाद थी समानता शब्द में, जो संवैधानिक शब्द है, उस बुनियाद को क्या हमने पा लिया अभी तक? मुझे लगता है कि हमने नहीं हासिल किया। अगर ना किया होता, अगर किया होता तो ये तमाम जो हमारी सरकारें S C S T cell बनाती है, दूर ओबीसी भी सेल आजकल बीच में जोरों पे चर्चा चल रही थी, और भी दलितों, सारी पार्टियाँ दलितों के संगठन बनाती हैं। आप खुद ही नहीं मान रहे कि हमें, हमने समानता अभी तक नहीं दी। क्यों अगर समानता होती तो आपके ये संगठन जो बिखरे हुए हैं, जो बनते हैं आपके ही द्वारा, सरकारों के द्वारा, संगठनों के द्वारा, पार्टियों के द्वारा, सोशल ऑर्गेनाइजेशन में धीरे धीरे इन चीज़ों को लेके कभी कमीशन बनता है, कभी कुछ और बनता है, ये तमाम जो बनते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि हम कहीं ना कहीं वो जो संवैधानिक शब्द था, उसकी जो बुनियाद थी, जो समानता परक थी, वो अधिकार थे, वो हमें हासिल नहीं हुए। लेकिन हमारे दर्शकों को ये समझने की ज़रूरत है कि आज ये शब्द जो बढ़ा चढ़ाकर चर्चा में जो आया जा रहा है, उसका अर्थ है क्या आखिर? उसका अर्थ है जो जो समाज में जो प्रभाव भी डाल रहा है और जो मेरे अनुसार भी हो सकता है आपके इंटरप्रिटेशन कुछ और हो, लेकिन मेरा जो मानना है वो ये है कि एक खास तरह का विचार जो ये नहीं चाहता कि समाज में समानता के अधिकार की आवाज़ बुलंद हो, संवैधानिक जो शब्द है समानता, वो विचारों की सोच में बुनियादी रूप से निकल के आए, बल्कि वो चाहता है कि समानता की जगह पर समरथ, समरसता शब्द का प्रयोग हो। क्यों? क्योंकि वो चाहता है कि जो हमारे विभिन्न विभिन्न समुदाय हैं, वो समुदाय चाहे धानक समुदाय हो, चाहे वाल्मीकि समुदाय, रविदास समुदाय हो, ब्राह्मण समुदाय हो, क्षत्रिय समुदाय हो, बनिया समुदाय हो, यादव समुदाय हो, जो हमारे जो जो हमारी जो जितनी भी जातियां हैं, जितने भी समूह हैं, समुदाय हैं, वो अपने अपने समुदायों में रहें। ये असली अर्थ है। ये गूढ़ रहस्य हमारे लोगों को समझने की ज़रूरत है कि इस समरसता शब्द का अर्थ ये है। हम चाहते हैं खासकर वो विचारधारा जो समानता की जगह समरसता शब्द का आजकल पूरे जोर शोर से जिसके ऊपर काम कर रही है, जो अपना एक तरह से जो जो अभियान के रूप में जो चला रही है, समानता की जगह समरसता शब्द का प्रयोग कर रही है, वो इसलिए कर रही है कि वो ये चाहती है कि हम एक तो हों। आपको पता होगा पिछले दिनों भी हम रन फॉर यूनिटी के लिए भागे थे। एक तो हो, एकत्व वाला भाव हो, और एकत्व वाला भी कौन सा कि हम अपने आप को ये कहें कि हम हिंदू हैं, लेकिन हिंदुओं में ये दलित है, ये ओबीसी है, ये मुस्लिम है, ये स्त्री है, ये एसटी है, वो यूं के यूं बने रहें।
जी।
ये शब्द समरसता का है। हमारी जातियां, हिंदुओं की जातियां खासकर, जो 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 मैंने अभी जो छोटे छोटे जो छाते जो बने हुए हैं, जो एक छाते के नीचे जो हम नहीं आना चाह रहे, जो नीला छाता जो हमें चाहिए था, जो अम्बेडकरी विचारधारा का जो छाता था, उस छाते के नीचे ये ना आ जाएं, इसलिए उन्होंने समरसता शब्द का जो रोज स्वरों से चलन प्रयोग किया। अंतिम शब्दों में बस इतना ही कहूँगी कि इस शब्द का प्रयोग सोच समझ कर करें, क्योंकि ये हमें उसी व्यवस्था में धकेलना चाहते हैं एक तरह से जो वर्णवादी व्यवस्था थी, जो ये तो मानती थी कि शरीर का एक अंग है जिसमें ब्राह्मण ऊपर, क्षत्रिय भुजाओं में, वैश्य जंघाओं में और शूद्र पैरों में। ब्राह्मण से मुखमाशीद बाहु राजन्य कृत्य मध्यम तदस्य यद वैश्य पदभ्याम शूद्रो अजायत है। ये बात तो करती है सर्वे भवन्तु सुखिन है, लेकिन उस सुख में ये उन लोगों को शामिल करती है जो उनके अपने उसी विचारधारा को वाहक हों। ये दलितों को, स्त्रियों को, मुस्लिमों को, हमारी जनजातियों को अलग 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 करके बनाना चाहते हैं और उसमें चाहते हैं कि सौहार्द बना रहे, यूनिटी दिखाएं। यूनिटी कैसे होगी जब तक इक्वालिटी नहीं होगी? और इक्वालिटी किससे आएगी? अधिकारों से, जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने संविधान में दिए हैं।
मैं वही कहना चाह रहा हूँ कि समानता की बात संविधान में जो बाबा साहब ने लिखा उसमें दी गई है, लेकिन आजकल समरसता का जो जो चलन चल, चला है, जो समरसता के नाम पे खिचड़ी भी खिलाई जाती है लोगों को, लेकिन ये कहने का एक मकसद है कि खासकर एस सी एस टी समाज को, जो निचले तबके के जो लोग हैं उन्हीं पर ही लागू होता है कि वही लोग अगर सफाई का काम कर रहे हैं, जूते चमड़े का काम कर रहे हैं तो वो करते रहें। इस तरह की एक मानसिकता बन रही है, उन्हीं के लिए ये टारगेट होता है खासकर।
आप ये देखिए ना कि ये समरसता इन्हीं में क्यों लागू हो रही है। आप अपने लोगों में भी तो समरसता स्थापित करिए। आपने देखा है कभी जो उच्च कोटि का जो ब्राह्मण है वो क्षत्रिय लड़की से शादी आराम से कर रहा हो, तो वहाँ समरसता क्यों नहीं लेके आ रहे हैं आप? देखिए ये जो अछूतपन का, असमानता का जो है, गैर बराबरी का जो है, जिसकी जिम्मेदारी है वो वो खुद उसको मेंटेन करना चाहता है, लेकिन वो ये चाहता है कि जो नीचे की जो जातियां हैं, नीचे की जो जनजातियां हैं, जो बाबा साहब अम्बेडकर के एक छाते के नीचे आने के लिए ललायित हैं, जो आ भी रही हैं। हम जानते हैं दो दो अप्रैल का आंदोलन कितना बड़ा आंदोलन हुआ, मार्च में बंद हुआ, तो ये हमारी एकता को दिखाता है। रोहित वेमुला की जब डेथ होती है तो पूरा भारत दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, उत्तर सारी तरह से सड़कों पर उतरता है। तो इसलिए इनको समरसता की ज़रूरत है, क्योंकि समरसता वो वहाँ नहीं चाहते, अपने यहाँ नहीं चाहते, समरसता वहाँ चाहते हैं ताकि हम अपनी अपनी जातियों में बटे रहें, हम अम्बेडकरवादी विचारधारा के नीचे ना आए।
आ, तो आजकल जो युवा वर्ग है समाज का, जो पिछड़ा वर्ग है, खासकर मैं बात करना चाहूँगा जो अति पिछड़ा वर्ग में जो सफाई कर्मचारी भी आते हैं, उन बच्चों को, उन युवाओं को किस तरीके से अपने जो पैतृक काम है उसको छोड़ दिया जाए और शिक्षा के माध्यम से वो कैसे आगे बढ़ें। जैसे आज आप एक बुलंदी पे हैं, विदेशों में भी आप जाती हैं, तो क्या संदेश आप देना चाहेंगे उन सभी को?
देखिए, मैं ये कहना चाहती हूँ साफ साफ शब्दों में और स्वीकार भी करती हूँ, और व्यक्तिगत अनुभव से सिर्फ नहीं बल्कि सामाजिक में, सामाजिक होने के नाते ये भी कहूँगी कि जो कौम अपना इतिहास नहीं जानती वो ना इतिहास बना सकती, ना वो इतिहास गढ़ सकती और ना वो आगे जा सकती।
वो इतिहास नहीं रच सकता।
लेकिन जो हमारे पेशे हैं, जो थोपे गए हैं, उन पेशों को भी जब तक आप नहीं छोड़ेंगे तब तक भी आप अपना इतिहास नहीं बना सकते, आप अपना इतिहास नहीं गढ़ सकते, आप आगे नहीं बढ़ सकते। खासकर जो वाल्मीकि समुदाय है, वो समुदाय आज भी झाड़ू पे चिपका हुआ है। छुटपुट उदाहरण हमारे सामने है, नो डाउट, लेकिन उसको पूरी तरह से छोड़ने की ज़रूरत है। इतिहास गवाह है, जिस समुदाय ने, चाहे वो यादव समुदाय हो या दूसरे समुदाय हो, जिस समुदाय ने अपने थोपे गए पेशे को छोड़ा है वो आगे बढ़ा है। वाल्मीकि समाज के युवाओं को और नई पीढ़ी को मैं बस इतना ही कहना चाहती हूँ कि इस इस थोपे गए पेशे को छोड़ के झाड़ू की जगह कलम उठाए, शिक्षा की तरफ जागृत हो और डिग्री सिर्फ ना लें, केवल डिग्री ना लें। डिग्री का मतलब ज्ञान तो आएगा, लेकिन वो सिर्फ किताबी ज्ञान ना हो, वैचारिक भी आए। बाबा साहब अंबेडकर की जो विचारधारा है, जो जागृति आनी चाहिए, जो चेतना आनी चाहिए अपने अधिकारों के प्रति, अपने समाज की जिम्मेदारी के प्रति, अपने पूर्वजों की जिम्मेदारी। मैंने कहा ना, पूरा का कौम का इतिहास हम जानते हैं कि राजस्थान में जब भंगी आ, समाज के लड़के ने जब आज़ादी के आंदोलन में ज, ज, जब लड़ाइयाँ लड़नी शुरू की, मूवमेंट लड़ना शुरू किया, जब उसको गिरफ्तार किया गया, उसने लिखा अपने मेरे मेरे उसमें कोटेड है उसके वर्ड कि उसको इसलिए सबसे ज़्यादा यातना दी जाती थी कि वो भंगी होके उनके साथ लड़ रहा है। तो ये जब तक ये सोच वाल्मीकि युवाओं में नहीं आएगी तब तक मुझे लगता है वो झाड़ू पे चिपके रहेंगे। लेकिन हमें ये भी साथ ही साथ ये बताना चाह रही हूँ कि जिन्होंने भी ये छोड़ा है, ये इस गंदगी उठाने के काम को छोड़ा है, वो आगे बढ़े हैं। आपके सामने है, दिल्ली की रेसलिंग में लड़की आई है अभी, मेधा हमारे सामने है, और तमाम कितने हरियाणा में पिछले दिनों आपको पता होगा, सबसे पहले उसने हाँ पहलवानी में भी है, रेसलिंग में आई, तीरंदाजी में आई है।
पहलवानी में
ममता सोदा ने अभी ऑस्ट्रेलिया की पहाड़ी को जो सबसे जो दुर्लभतम एक उसमें आती है कैटेगरी में, उसको क्रॉस किया। मतलब जिन्होंने पेशे को छोड़ा वो बहुत आगे भी आए हैं, लेकिन जो आज भी पेशे को के अंदर चिपके हुए हैं, मुझे बिल्कुल बहुत मतलब ईमानदारी से सॉफ्ट से ये कहना चाहती हूँ कि जो आज जो बच्चे के पैदा होने से पहले ही एमसीडी में नाम लिखवा देते हैं।
पेशे के साथ
बाबा साहब अम्बेडकर ने कहा था कि हम मतलब दलित बहु आबादी या कोई भी मनुष्य बच्चों को सिर्फ पैदा नहीं करता, वो उनका भविष्य भी लिखता है, उनकी किस्मत खुद लिखता है। मेरे जो वाल्मीकि समाज के लोग हैं वो तो खुद ही उनकी किस्मत लिख देते हैं, पैदा होता नहीं बच्चा, पहले उनका एमसीडी में नाम लिखवा देते हैं। तो मतलब आप, आप पहले ही ये मान के चलते हैं कि जब ये बड़ा होगा तो ये झाड़ू लगाने का काम करेगा। तो इसलिए इसको छोड़ने की ज़रूरत है। मेरा युवाओं से और तमाम हमारा जो जो समानता को लेकर, गैर बराबरी को लेकर जो जितनी भी मुहिम हमारी जो चल रही है, वो बढ़ चढ़ कर उसमें हिस्सेदारी करें और आगे आएँ। आगे आएँ, वो तभी आएंगे जब शिक्षित होंगे, फिर संगठित होंगे और फिर संगठन बनाएंगे।
बहुत बहुत साधुवाद। बहुत ही अच्छे तरीके से मैम ने डिस्क्राइब किया। अगर ये वीडियो आपको ज्ञानवर्धक लगती है, जानकारी अच्छी लगती है, जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचाइए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय भीम, जय भारत।